Students, welcome to my mathematics channel mkstudy. In numerical analysis today our topic is what is regula falsi method. पिछली क्लास में हमने देखा था Numerical Analysis में बाइसेक्शन method, तो आज का हमारा topic है regula falsi method. तो आइए देखते हैं regula falsi method क्या होता है। Regula falsi method हम यूज़ करते हैं किसी भी अलजेब्रिक इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए और ट्रांसलेशनल इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए और उसका रूट फाइंड करने के लिए हम इस method को यूज़ करते हैं। तो आइए देखते हैं सबसे पहले इसका वर्किंग रूल क्या है, उसके बाद एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं वर्किंग रूल क्या है। Working rule, f of x be a given equation, find a and b such that f of a is less than 0 and f of b is greater than 0। सबसे पहले क्या हमें कोई एक इक्वेशन गिवन होगी, उसके बाद हम दो इंटरवल फाइंड करेंगे a और b, जिस पे फंक्शन a पे फंक्शन की वैल्यू लेस देन 0 होगी और b पे फंक्शन की वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर देन 0, मीन्स नेगेटिव और पॉजिटिव होगी। और इन दोनों को f of a into f of b अगर हम मल्टीप्लिकेशन कराएं तो वो भी क्या होगी, लेस देन 0 होगी। Then second, find first approximate root by using by, by using regula falsi method. उसके बाद हम फर्स्ट अप्रोक्सीमेट रूट फाइंड करेंगे regula falsi method को यूज करते हुए, और वो फार्मूला है x one is equal to a into f of b minus b into f of a divided by f of b minus f of a. और ये जो फार्मूला है regula falsi method का फार्मूला है। Find f of x one, अगर इसको हम सॉल्व करें जो हमें रूट मिलता है एक्स वन लेट सपोज मिलता है, उसको हम अगेन फंक्शन में पुट करेंगे और फंक्शन की साइन एग्जामिन करेंगे। Find f of x one and examine its sign. Third में if f of x one is zero, अगर जो हमें रूट मिलता है वो जो अगर लेस देन जीरो है then replace x is equal to one x one, और जो ए होगा वो क्या हो जाएगा, एक्स वन के इक्वल हो जाएगा, मीन्स ए जो रिप्लेस हो जाएगा उसकी जगह आ जाएगा एक्स वन। अगर f of x one is less than zero and f of a जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, एफ ऑफ एक्स वन हो जाएगा। If f of x one is greater than zero, अगर हम एक्स वन को जो फंक्शन में पुट करते हैं और उसका वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आता है तो जो, तो जो बी होगा वो क्या हो जाएगा, एक्स वन हो जाएगा, बी रिप्लेस हो जाएगा एक्स वन की जगह पर। And f of b is equal to x one, और एफ ऑफ बी जो होगा वो क्या हो जाएगा, एफ ऑफ एक्स वन, हमें नया वैल्यू फंक्शन का मिल जाएगा। फोर्थ में find second approximate root by using, फिर हम अगेन सेकंड फार्म अगेन हम फार्मूला यूज करेंगे सेकंड अप्रोक्सीमेट रूट को फाइंड करने के लिए, और जो रूट हमें मिलता है अगेन फंक्शन में पुट करेंगे और फिर रिपीट और फिर स्टेप थ्री को रिपीट करेंगे, और तब तक रिपीट करते जाएंगे तब तक हमें दो आइटरेशन की वैल्यू सेम नहीं मिल जाती। तो ये होता है regula falsi method का वर्किंग रूल। स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Solve the equation by e power x e power x is equal to cos x by regula falsi method, correct to the three decimal places. हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है बाय regula falsi method के जरिए और पॉइंट के बाद तीन डेसिमल प्लेसेस तक सॉल्व करना है, मीन्स तीन डिजिट तक सॉल्व करना है। आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप के एल सी की ज़रूरत पड़ेगी और आप के एल सी को रेडियन पर सेट करेंगे, और मैंने जो के एल सी सेट किया वो डेसिमल पॉइंट के बाद चार डिजिट तक सेट किया है, चार डिजिट पर सेट किया हुआ है। तो आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो हम इस इक्वेशन को फंक्शन असाइन करेंगे, मीन्स F of x is equal to x e power x minus cos x is equal to zero. अब हम दो इंटरवल फाइंड करेंगे, फाइंड करेंगे जिस पे एक पे फंक्शन की वैल्यू नेगेटिव आएगी और एक पे फंक्शन की वैल्यू पॉजिटिव आएगी। लेट सपोज हम फंक्शन में जीरो पुट करते हैं तो फंक्शन की वैल्यू क्या आती है, नेगेटिव आती है, माइनस माइनस वन, और वो क्या है, लेस देन ज़ीरो है। और जब हम फंक्शन में वन पुट करते हैं तो फंक्शन का वैल्यू आता है two point one seven eight zero, और ये क्या है, ग्रेटर देन ज़ीरो है। तो हमारा जो इंटरवल लाई कर रहा है वो इन दोनों के बीच में लाई कर रहा है। जब हमने ए सेलेक्ट किया था ज़ीरो तो फंक्शन की वैल्यू हमें क्या मिली, माइनस वन मिली। और बी जब हमने सेलेक्ट किया वन तो बी की बी पर फंक्शन की वैल्यू हमें क्या मिली, two point one seven eight zero. तो आइए regula falsi method के फार्मूले के जरिए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और फर्स्ट अप्रोक्सीमेट रूट फाइंड करते हैं। Means x one is equal to a into f of b minus b into f of a divided by f of b minus f of a. तो आइए ए क्या है, हम ए हमने ज़ीरो लिया था और एफ ऑफ बी का वैल्यू क्या आया था हमें फंक्शन पर two point one seven eight zero minus b है वन इंटू फंक्शन का वैल्यू एफ ऑफ ए का वैल्यू क्या minus one divided by f of b का value one point two one two point one seven eight zero minus और एफ ऑफ ए का वैल्यू है माइनस वन। अगर इसे हम सॉल्व करते हैं तो हमें फंक्शन का वैल्यू मिलता है zero point three one four seven. हमें जो फर्स्ट अप्रोक्सीमेट रूट मिला है वो मिला है zero point three one four seven, और इसको हम फंक्शन में पुट करेंगे, मीन्स फंक्शन पर साइन एग्जामिन करेंगे फंक्शन की। तो एफ ऑफ एक्स वन अगर हम इसे फंक्शन में पुट करते हैं मीन्स इस इक्वेशन में, तो हमें फंक्शन का वैल्यू मिलता है negative means minus zero point five one nine eight, और ये क्या है, लेस देन ज़ीरो। तो हमारा जो नया ए बनेगा या नया इंटरवल बनेगा वो क्या बनेगा, ए जो हो जाए रिप्लेस हो जाएगा किससे, एक्स वन से, और एफ ऑफ ए जो रिप्लेस हो जाएगा किससे, एफ ऑफ एक्स वन से। तो आइए student second approximate root find करते हैं। Means x two is equal to ये क्या हो जाएगा x one into f of b minus b into f of x one divided by f of b minus f of x one. X one की वैल्यू हमें मिली थी zero point zero point three one four seven into f of b की वैल्यू है two point one seven eight zero minus b की वैल्यू है one into f of x one की वैल्यू है minus zero point five one nine eight divided by two point one seven eight zero into और एफ ऑफ एक्स वन का वैल्यू है minus zero point five one nine eight. अगर इसे हम सॉल्व करते हैं तो हमें एक्स टू जो सेकंड अप्रोक्सीमेट रूट मिलता है वो मिलता है zero point four four six nine. हमें जो सेकंड अप्रोक्सीमेट रूट मिला है वो मिला है four zero point four four six nine. Again इसे हमें फंक्शन में पुट करेंगे और फंक्शन की साइन एग्जामिन करेंगे, मीन्स एफ ऑफ एक्स टू। और ऐसे हम फंक्शन में जब पुट करते हैं तो फंक्शन का जो हमें वैल्यू मिलता है वो मिलता है negative minus zero zero point two zero three one और ये क्या है लेस देन ज़ीरो। तो हमारा जो हमारा एक्स वन होगा वो रिप्लेस हो जाएगा किससे, एक्स टू से, और एफ ऑफ एक्स वन जो रिप्लेस हो जाएगा वो किससे, एफ ऑफ एक्स टू से। मीन्स जो हमें थर्ड अप्रोक्सीमेट रूट हम फाइंड करते हैं तो वो किस तरह फाइंड करेंगे, means zero point four four six nine into two point one seven eight zero minus b हमारा क्या था वन इंटू और एफ ऑफ एक्स टू हमारा जो हो जाएगा वो जो ना हमें नया वैल्यू मिला वो क्या मिला है minus zero point two zero three one divided by f of b means two point one seven eight zero minus into और एफ ऑफ एक्स टू जो हमें नया वैल्यू मिला था वो फंक्शन का minus zero point two zero three one. अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो जो थर्ड अप्रोक्सीमेट रूट मिलता है वो हमें मिलता है zero point four nine four one. हमें थर्ड अप्रोक्सीमेट रूट मिला है ये। अगेन इसे हम फंक्शन में पुट करेंगे और फंक्शन की साइन एग्जामिन करेंगे, मीन्स एफ ऑफ एक्स थ्री। और जब हम एक्स थ्री को फंक्शन में पुट करते हैं तो फंक्शन का हमें वैल्यू मिलता है negative minus zero point zero seven zero six और ये क्या अगेन लेस देन ज़ीरो। तो हमारा जो एक्स टू होगा वो किससे रिप्लेस हो जाएगा एक्स थ्री से, और एफ ऑफ एक्स जो f of x two means जो फंक्शन था वो किससे रिप्लेस हो जाएगा एफ ऑफ एक्स थ्री से, इससे। तो आइए again fourth approximate root find करते हैं, means x four is equal to zero point four nine four one into और f of b means two point one seven eight zero minus b का वैल्यू था वन इंटू और एफ ऑफ एक्स थ्री का जब वैल्यू मिला है minus zero point zero seven zero six divided by f of b means two point one seven eight zero minus into f of x three का value means zero minus zero point zero seven zero six. अगर इसे हम सॉल्व करते हैं तो हमें जो फोर्थ अप्रोक्सीमेट रूट मिलता है मीन्स एक्स फोर जो हमें मिलता है वो मिलता है zero point five वन ज़ीरो ज़ीरो। हमें जो फोर्थ अप्रोक्सीमेट रूट मिलता है वो ये मिलता है। अगेन इसे हमें फंक्शन में पुट करेंगे और फंक्शन की साइन क्या करेंगे, एग्जामिन करेंगे। तो आइए स्टूडेंट्स एक्स फोर पर फंक्शन की साइन चेक करते हैं और एक्स फोर, एक्स फोर पे जो फंक्शन का हमें साइन वैल्यू मिलता है, मिलता है वो मिलता है नेगेटिव माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू थ्री फाइव और ये क्या है, लेस देन ज़ीरो। तो हमारा जो एक्स फोर एक्स थ्री जो हो जाएगा वो रिप्लेस एक्स फोर से हो जाएगा और एफ ऑफ एक्स थ्री जो है वो एक्स फोर से रिप्लेस हो जाएगा। तो आइए एक्स फाइव फाइंड करते हैं, मीन्स फिफ्थ अप्रोक्सीमेट रूट, वो क्या हो जाएगा zero point five one zero zero into और एफ ऑफ बी हमारा सेम ही रहेगा माइनस बी हमारा सेम वन इंटू और एफ ऑफ एक्स फोर जो वो हमारा ये हमें मिला है minus zero point zero two three five divided by f of b means two point one seven eight zero minus into f of x four means minus zero point zero two three five. जब हम इसे सॉल्व करते हैं तो हमें फिफ्थ अप्रोक्सीमेट रूट मिलता है zero point five one five two. ये हमें फिफ्थ अप्रोक्सीमेट रूट मिलता है। अगेन इसे हमें फंक्शन में पुट करेंगे और फंक्शन की क्या साइन एग्जामिन करेंगे, मीन्स एफ ऑफ एक्स फाइव। जब हम एक्स फाइव को फंक्शन में पुट करते हैं और फंक्श-, फंक्शन की साइन एग्जामिन करते हैं तो वो मिलती है हमें नेगेटिव माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सेवन सेवन और ये क्या है, लेस देन ज़ीरो। तो अगेन हमारा जो एक्स फोर था वो किससे रिप्लेस हो जाएगा एक्स फाइव से, और एफ ऑफ एक्स फोर था वो किससे रिप्लेस हो जाएगा x f of x five से। तो आइए सिक्स्थ अप्रोक्सीमेट रूट फाइंड करते हैं by using regula falsi method, means x five into f of b minus b into f of x five divided by f of b minus f of x five. तो जब इसका वैल्यू हम पुट करते हैं minus zero point five one five two into two point one seven eight zero minus one into और फंक्शन का value minus zero point zero zero seven seven divided by two point one seven eight zero minus into minus zero point zero zero seven seven. Means ये जो हमारा था एफ ऑफ एक्स फाइव का एक्स फाइव का value into f of b का वैल्यू माइनस हमारा जो बी वन था सेम और एफ ऑफ एक्स फाइव का वैल्यू जो हम ये फाइंड कर फाइंड कर चुके हैं, और डिवाइड में एफ ऑफ एक्स बी का वैल्यू और एफ ऑफ एक्स फाइव का वैल्यू। और जब हम इसे सॉल्व करते हैं तो हमें सिक्स अप्रोक्सीमेट रूट मिलता है zero point five one six nine. Mean जो सिक्स अप्रोक्सीमेट रूट मिला है वो ये मिला है। अगेन इस पे हम क्या फंक्शन की साइन एग्जामिन करेंगे, मीन्स एफ ऑफ एक्स सिक्स। जब हम एफ ऑफ जब हम एक्स सिक्स को फंक्शन में पुट करते हैं तो फंक्शन का वैल्यू हमें मिलता है negative minus zero point zero zero two six, और ये क्या है लेस देन ज़ीरो। तो अगेन जो एक्स फोर एक्स फाइव था वो रिप्लेस हो जाएगा एक्स सिक्स से, इससे, और एफ ऑफ एक्स फाइव जो था वो किससे, इससे रिप्लेस हो जाएगा। तो आइए student seventh approximate root find करते हैं। Means x seven, x seven means x six into f of b minus b into f of x six divided by f of b minus f of x six. तो आइए इसका वैल्यू हम पुट करते हैं, means zero point five one six nine into two point one seven eight zero minus one into minus zero point zero zero two six divided by two point one seven eight zero, two point minus into minus zero point zero zero two six. अगर ऐसे हम सॉल्व करते हैं तो हमें जो एक्स सेवन का वैल्यू मिलता है वो मिलता है हमें zero point five one seven five. Means x seven का जो हमें सेवन्थ अप्रोक्सीमेट रूट मिला है वो मिला है zero point five one seven five मिला है। अगेन हम एक्स सेवन पर फंक्शन की साइन चेक करेंगे, एग्जामिन करेंगे, means f of x seven, और एफ ऑफ एक्स सेवन पर हमें फंक्शन की साइन मिल रही है, वैल्यू मिल रहा है minus zero point minus zero point zero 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 eight.
ज़ीरो और ये क्या है, लेस देन ज़ीरो है। तो अगेन एक्स सेवन था, एक्स फाइव एक्स सिक्स था वो रिप्लेस हो जाएगा एक्स सेवन से, और एफ ऑफ एक्स सिक्स था वो एफ ऑफ एक्स सेवन से रिप्लेस हो जाएगा। तो आइए एट्थ अप्रोक्सीमेट रूट फाइंड करते हैं, मीन्स zero point five one seven five into b का वैल्यू एफ ऑफ फंक्शन पर बी का value same minus means two point one seven eight zero minus b का value same into f of x seven का value means minus zero point zero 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 eight divided by f of b का value same two point one seven eight zero into minus into f of x seven का value minus zero point zero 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 six. जब हम इसे सॉल्व करते हैं तो हमें एक्स एट का जो वैल्यू मिलता है वो मिलता है zero point five one seven nine. तो स्टूडेंट्स देखिए एक्स सेवन और एक्स एट का वैल्यू थ्री डेसिमल प्लस हमारा मैच कर रहा है, means zero point five five one seven और एक्स एट में भी हमारा थ्री डेसिमल प्लस तक रिजल्ट हमारा मैच कर रहा है, मीन्स zero point five six seven. तो यही हमारा क्या है सॉल्यूशन है और यही हमारा रूट है, means x is equal to zero point five one seven. और हमें क्वेश्चन में गिवन था कि इस इक्वेशन का रूट फाइंड करें थ्री डेसिमल प्लेसेस तक, तो हमने थ्री डेसिमल प्लेसेस का रूट फाइंड कर लिया है और यही हमारा सॉल्यूशन है। तो स्टूडेंट्स ये होता है regula falsi method. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं।